वेरी गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज डेट है दो अगस्त और हम बात करेंगे आज के करंट अफेयर्स के बारे में। हाल ही में किस राज्य ने तीन कैपिटल्स को मंजूरी दे दी है? तो यह राज्य है आंध्र प्रदेश। अब औपचारिक रूप से आंध्र प्रदेश की तीन राजधानियां होंगी। अगर हम उनकी बात करें तो पहली होगी विशाखापट्टनम, विशाखापट्टनम एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल होगी, अमरावती लेजिस्लेटिव कैपिटल होगी और कुरनूल होगी जुडिशियली कैपिटल। अगर आपको याद होगा हमने कुछ दिन पहले पढ़ा था साउथ अफ्रीका के बारे में, उसकी भी तीन राजधानियां थीं। अगर उनको हम रिवाइज करें तो एक तो केपटाउन थी, दूसरी प्रिटोरिया थी, तीसरी बायोमैम फॉन्टीन थी। तो इस तरह से उसकी भी तीन राजधानियाँ थी, तीनों अलग अलग थी। केपटाउन लेजिस्लेटिव थी, प्रिटोरिया एडमिनिस्ट्रेटिव थी और जो बायोमैन फॉन्टाइन है ये एक जुडिशियल कैपिटल थी। अब अगर हम बात करें हाल ही में जो है एक राजधानी कैपिटल हुई एक और राज्य की, उस राज्य की बात की जाए तो वह राज्य है उत्तराखंड। उत्तराखंड की समर कैपिटल बनाया गया है गैरसैन को और उसकी विंटर कैपिटल है देहरादून। ठीक है, इसके अलावा अगर राजधानी की बात हो ही रही है तो आप ये बताइए भारत की सबसे स्वच्छ राजधानी कौन सी है? तो वह है मध्य प्रदेश का भोपाल। ठीक है, तो अब चलिए बात करते हैं आंध्र प्रदेश के बारे में। तो यह आंध्र प्रदेश की स्थिति है इंडिया के मैप पर, जैसा कि आप इसे देख सकते हैं। आंध्र प्रदेश की जो तीनों कैपिटल है वह यहाँ पे लिखी हुई है, आप अगर उसको ध्यान से देखें, अमरावती, कुरनूल और विशाखापट्टनम। अगर हम बात करें जो सीएम है उनके बारे में तो सीएम है वाई एस जगन मोहन रेड्डी, गवर्नर है, अब गवर्नर की हम बात कर चुके हैं विश्वभूषण हरिचंदन। लोकसभा सीटों की संख्या है 25, राज्यसभा सीटों की संख्या है 11। अगर विधानसभा सीटों की बात की जाए तो वह है 147। इसके अलावा यहाँ पर कुछ लेक फेमस है, पुलीकट, कोलेरू, ये लेक हैं जो यहाँ पे काफ़ी फेमस है। नेशनल पार्क की अगर हम बात करें तो राजीव गांधी नेशनल पार्क यहाँ पर है और पापीकोंडा नेशनल पार्क यहाँ पर है। अगर हम बात करें डैम्स की, अगर डैम की बात करें तो डैम है नागार्जुन सागर डैम। रिवर की बात की जाए तो कृष्णा और गोदावरी नदियाँ यहाँ पर बहती हैं। अगर हम बात करें टेम्पल की तो टेम्पल यहाँ पे श्री वेंकट स्वामी बालाजी का जो टेम्पल है वह अगर एक क्वेश्चन इससे आता है कि यह किन पहाड़ियों पर स्थित है तो यह शेषाचलम की पहाड़ियों पर स्थित है, तो उनको आप याद रखिए। हाल ही में कौन आइवरी कोस्ट के प्रधानमंत्री बने हैं? तो अगर हम इनकी बात करें तो इनका नाम है हमिद बाकायको, ये इनका नाम है, आप इनका फोटो देख सकते हैं। आइवरी कोस्ट की यह पहले रक्षा मंत्री थे, फिर उनको बना दिया गया आइवरी कोस्ट के प्रधानमंत्री, क्योंकि जो आइवरी कोस्ट के पूर्व प्रधानमंत्री थे उनका अचानक निधन हो गया था, उसके कारण इनकी नियुक्ति की गई है। अगर हम बात करें आइवरी कोस्ट की तो यह उसकी स्थिति है, जैसे कि आप देख सकते हैं यह एक अफ्रीकन कंट्री है। अगर इसकी राष्ट्रपति की बात करें तो उनका नाम है अलासेन ओतारो। बात की जाए राजधानी की तो वह है यामोसुक्रो।
देखिए, अगर हम बात करें अन्य ऑप्शंस के बारे में तो हाल ही में काफ़ी नियुक्तियां हुई हैं प्रधानमंत्री और प्रेसिडेंट्स की। अगर हम प्रधानमंत्रियों की बात करें तो हाल ही में ट्यूनीसिया के प्रधानमंत्री बनाए गए हैं हिचैम मिचीची। अगर हम बात करें जिम कास्टेक्स की तो जो जिम कास्टेक्स हैं इनको फ्रांस का प्रधानमंत्री बनाया गया, जीन कास्टेक्स सॉरी। बात की जाए ओसुका रेपोंडा की तो ओसुका रेपोंडा है यह गैबोन की पहली महिला पीएम बनी है, तो इनको भी आप याद रखिएगा। इसके अलावा अगर हम याद करने की कोशिश करें, हाल ही में मालावी के प्रेसिडेंट बने थे, उनका नाम क्या था? तो उनका नाम है लाजरस चकवेरा। बात की जाए आइसलैंड की तो उनके जो प्रेसिडेंट हाल ही में नियुक्त हुए उनका नाम है गुडनी जोहानसन। देखिए, इनको हम काफ़ी बार डिस्कस कर चुके हैं, तो आप इनको ऐसे करके रिवाइज कर सकते हैं ताकि आपको लंबे समय तक याद रहे। अगर हम बात करें आयरलैंड की तो आयरलैंड के हाल ही में पीएम नियुक्त हुए थे, उनका नाम था माइकल मार्टिन। बात की जाए किर्गिस्तान के बारे में तो किर्गिस्तान के हाल ही में जो पीएम नियुक्त हुए हैं उनका नाम है कुवातवेक वोरोनोव। अगर हम बात करें इराक की तो हाल ही में इराक के पीएम नियुक्त हुए हैं जिनका नाम है मुस्तफ़ा अल कादिमी, इनको आप याद रखिएगा। इसी के साथ हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में आयोजित ब्रिक्स एनवायरमेंटल मिनिस्टर की छठवीं बैठक की अध्यक्षता किस देश ने की है? तो यह देश है रूस। अब अगर हम बात करें ये जो बैठक है, इस बैठक का आयोजन ब्रिक्स वर्किंग ग्रुप्स की जो बैठक थी उसके पहले हुआ था और 2021 में ये इसकी जो अगली बैठक होगी उसकी मेजबानी करेगा भारत, तो उसको आप याद रखिएगा। और इस बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व, भारत को रिप्रेजेंट किसने किया, जैसा कि आप फोटो में देख सकते हैं, यह है हमारे केंद्रीय पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर जी। अगर हम बात करें रूस की तो रूस के राष्ट्रपति हैं व्लादिमीर पुतिन साहब, जो कि अब 2036 तक सत्ता में रहेंगे। मुद्रा की बात की जाए तो वह रूसी रूबल, राजधानी है मॉस्को। देखिए, बात हम करें ब्रिक्स के बारे में तो इनको हम काफ़ी बार डिस्कस कर चुके हैं। बी से है ब्राज़ील, आर से रसिया, आई से है इंडिया, सी से है चाइना और एस से है साउथ अफ्रीका। इस तरह यह देश की जो उभरती हुई अर्थव्यवस्था है उनका एक समूह है। अगर हम इनकी बात करें तो वर्ल्ड की जो पॉपुलेशन है ना उसका 41% को रिप्रेजेंट करती है ब्रिक्स कंट्रीज़, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। जो ब्रिक्स का जो ट्वेल्थ समिट होना था वह होना था जुलाई 2020 में, लेकिन कोरोना की वजह से उसको पोस्टपोन कर दिया गया है और वो समिट भी रसिया में ही होना था, उसको आप याद रखिएगा। अगर हम बात करें अन्य ऑप्शंस के बारे में तो जो जून 10 से जून 12 के बीच में जी सेवन देश जो है उनका समिट होना था, उसका आयोजन होना था अमेरिका में, लेकिन उसको भी कोरोना वायरस के चलते पोस्टपोन कर दिया गया है। अगर हम बात करें वियतनाम की तो जो आसियान कंट्रीज़ हैं उनका छत्तीसवां समिट वियतनाम के हनोई में आयोजित हो चुका है, तो इसको आप याद रखिएगा। इसी के साथ हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में किसने मार्च 2020 मंगल मिशन लॉन्च किया है? तो इसको लॉन्च किया गया है नासा के द्वारा। नासा इस मिशन के अंतर्गत एक रोवर भेजेगा मंगल की सरफेस पर, ताकि वह मंगल की जो पास्ट लाइफ थी उसके बारे में इंफॉर्मेशन को कलेक्ट कर सके। और यह जो रोवर है इसको परसेवरेंस रोवर कहेंगे और इसको जिस रॉकेट से भेजा जाएगा उसका नाम होगा एटलस, एटलस फाइव ए वी ज़ीरो एट एट। अगर हम बात करें नासा की तो नासा का जो हेडक्वार्टर है हाल ही में उसका नाम बदल के कर दिया गया मैरी डब्ल्यू जैक्सन के नाम पर, जो स्थित है वॉशिंगटन डीसी में। अगर हम बात करें इसकी स्थापना कब हुई थी तो नासा की स्थापना हुई थी 1958 को। वर्तमान में इसके एडमिनिस्ट्रेटर हैं जिम ब्रीडन स्टाइन। अगर हम बात करें यूएई की, देखिए हाल ही में और भी कई ऐसे देश हैं जिन्होंने अपना मार्स मिशन भेजा है, जिनमें जो यूएई है, यूएई ने अपना पहला मिशन भेजा है और वो पहला ही उनका मार्स मिशन है, अंतरिक्ष में भेजने वाला उनका पहला मिशन। तो इसको उन्होंने भेजा है जापान की सहायता से और इनका जो मिशन का नाम है वह है मिशन होप, तो इसको आप याद रखिएगा। इसके अलावा चाइना ने भी अपना इंडिपेंडेंट मार्स मिशन भेजा है जिसका नाम है टी एन when first, तो इसको आप याद रखिएगा। चाइना ने इसके अलावा दो और सैटेलाइट भेजे हैं, उन्होंने एक नेविगेशन सैटेलाइट भेजा है गूगल की जीपीएस की तर्ज पर जिसका नाम है बेइदो। अगर हम बात करें एक और कम्युनिकेशन सैटेलाइट भेजा गया है चाइना के द्वारा जिसका नाम है एप स्टार, तो इसको आप याद रखिएगा। और भी कई सैटेलाइट भेजे गए हैं, अगर हम उनको उनका रिवाइज करने की कोशिश करें तो दो मिलिट्री सैटेलाइट भेजे गए थे। पहला तो भेजा गया था इसराइल के द्वारा जिसका नाम था ओफेक सिक्सटीन, दूसरा भेजा गया था साउथ कोरिया के द्वारा जिसका नाम है एनासिस सेकेंड, इसको आप याद रखिएगा। इसके अलावा इसरो ने भी ब्राज़ील का जो सैटेलाइट था अमेजोनिया वन उसको लॉन्च किया है, तो इसको भी आप याद रख सकते हैं। इसी के साथ हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में किसे सोमालिया के कार्यवाहक प्रधानमंत्री के रूप में अपॉइंट किया गया है, acting prime minister of Somalia? इनका नाम है मेहदी मोहम्मद गुलैद। मेहदी मोहम्मद गुलैद इसके पहले सोमालिया के डिप्यूटी प्राइम मिनिस्टर थे और अब इन्होंने जगह ली है सोमालिया के पूर्व प्राइम मिनिस्टर जिनका नाम है हसन अली खैर की। अगर बात की जाए सोमालिया की तो यह एक ईस्ट अफ्रीकन कंट्री है। इसके जो प्रेसिडेंट हैं वह हैं मोहम्मद अब्दुल्लाही परमाजो। बात की जाए कैपिटल की तो वह है मोगादिशु, करेंसी है सोमाली सीलिंग। अगर हम बात करें जो हमारे भारत के राजदूत हैं वहाँ पर इंडियन एम्बेसडर हैं वह कौन है, तो वह है राहुल छाबड़ा, याद रखिएगा। अगर बात की जाए अन्य ऑप्शंस के बारे में तो ताई इंग बेन, साई इंग बेन, जो साई इंग बेन है यह बने हैं ताइवान के प्रेसिडेंट। बात की जाए एल्बर्टो फर्नांडिस की तो जो एल्बर्टो फर्नांडिस हैं यह बने हैं अर्जेंटीना के प्रेसिडेंट। बात की जाए मुस्तफ़ा अल कादमी की तो इनको बनाया गया है इराक का प्रधानमंत्री, तो इसको आप याद रखिएगा। इसी के साथ हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में ट्रांस यूनियन CIBIL ने किसके साथ मिलकर एमएसएमई सक्षम पोर्टल लॉन्च किया है? तो यह लॉन्च किया गया सिडबी के साथ मिलकर। Small industrial development bank of India SIDBI ने micro small medium enterprises MSME के लिए सक्षम पोर्टल लॉन्च किया और यह एक वन स्टॉप नॉलेज पोर्टल है। यह पोर्टल एक वित्तीय शिक्षा और ज्ञान का मंच है। अब अगर हम बात करें सिडबी के बारे में तो इसकी स्थापना हुई थी 1990 में। वर्तमान में जो इसके चेयरमैन है वह है मोहम्मद मुस्तफ़ा। इसका हेडक्वार्टर है लखनऊ में और लखनऊ है गोमती नदी के किनारे। इससे क्वेश्चन आ चुका है तो याद रखिएगा कि लखनऊ किस नदी के किनारे स्थित है। अगर हम बात करें एमएसएमई मिनिस्टर की तो वह है नितिन गडकरी जी। अगर हम बात करें अन्य ऑप्शंस के बारे में तो जो नाबार्ड है, नाबार्ड ने हाल ही में अपना स्थापना दिवस मनाया था, थर्टी नाइन्थ स्थापना दिवस था उसका।
और वैसे नाबार्ड की स्थापना हुई 1982 में। इसने अपने स्थापना दिवस पर डिजिटल चौपाल का आयोजन किया था, इसको आप याद रखिएगा। और इनके जो चेयरमैन हैं, उनका भी हाल ही में अपॉइंट हुए हैं, उनका नाम है गोविंद राजुलू चिंटाला। अब अगर हम बात करें आरबीआई के बारे में तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, इसकी स्थापना हुई थी 1935 को। वर्तमान में इसके गवर्नर हैं शक्तिकांत दास, जो इसके 25वें गवर्नर हैं। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। इसका नेशनलाइजेशन हुआ था 1949 को और 1948 तक इसने पाकिस्तान के लिए कार्य किया है। हाल ही में सरकार ने जो सभी कॉर्पोरेटिव बैंक्स हैं उनको आरबीआई के अंडर में लाने का फैसला किया है, इसको भी आप रिवाइज कर लीजिए। अगर हम बात करें एसबीआई की तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया स्थापना हुई थी एक जुलाई 1955 को। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। वर्तमान में जो इसके अध्यक्ष हैं वह है रजनीश कुमार। अगर हम बात करें हाल ही में जो एसबीआई कार्ड्स हैं उसके चेयरमैन बनाए गए हैं अश्विनी कुमार तिवारी, और जो एसबीआई जनरल इंश्योरेंस है उसके चेयरमैन बनाए गए पी कांडपाल को। तो इसको आप याद रखिएगा। इसी के साथ हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में जापानी ऊर्जा प्रमुख ज़ेरा ने किसके साथ बांग्लादेश के बिजली परियोजना के लिए ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो उन्होंने रिलायंस पावर के साथ मिलकर इन ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए गए हैं। रिलायंस पावर ने जापानी ऊर्जा प्रमुख ज़ेरा के साथ बांग्लादेश में अपनी नई गैस आधारित थर्मल पावर उत्पादन परियोजना के लिए बैंकों के एक समूह के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। और इस समझौते के तहत बांग्लादेश के मेघनाघर में एक नई 745 megawatt natural gas joint cycle power project के लिए चार हज़ार सात सौ अंठानवे करोड़ का पूरा फाइनेंस प्रदान किया जाएगा और इसमें 2022 तक कॉमर्शियल ऑपरेशन शुरू करने की पूरी कोशिश की जाएगी। देखिए, अगर हम बात करें रिलायंस पावर की तो वर्तमान में इसके जो अध्यक्ष हैं वह हैं अनिल अंबानी जी। बात की जाए बांग्लादेश के बारे में तो हाल ही में बांग्लादेश के जो बॉलर थे जिनका नाम था काजी अनिक, इनको दो साल के इनका बैन लगा दिया गया है। एवं हाल ही में भारत ने बांग्लादेश को सौ रेलवे ब्रॉडगेज इंजन दिए। अगर हम बात करें विक्रम दुरई स्वामी की तो यह राजदूत हाल ही में अपॉइंट हुए हैं, भारत की राजदूत अपॉइंट हुए हैं बांग्लादेश में। और अगर हम बात करें कल थी बकरी ईद, है ना, तो बकरी ईद पर जो पशुओं की ऑनलाइन खरीदी बिक्री के लिए बांग्लादेश ने डिजिटल हाट की शुरुआत की। पीएम जो है वहाँ की वो है शेख हसीना, कैपिटल है ढाका, करेंसी है टका, तो उसको आप याद रखिएगा। अगर हम बात करें अन्य ऑप्शंस के बारे में तो जो पीएफसी है पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन, हाल ही में रविंद्र सिंह ढिल्लों इसके चेयरमैन बनाए गए हैं। अगर हम बात करें डीआरडीओ के बारे में, डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना हुई थी 1958 को और 1958 को ही स्थापना हुई थी नासा की भी, तो इसको आप याद रखिएगा। इसके अलावा हाल ही में डीआरडीओ ने एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल ध्रुवास्त्र को डेवलप किया। इसके अलावा एक ड्रोन भी डेवलप किया जिसका नाम है भारत, तो उसको आप याद रखिएगा। इसी के साथ हमारा अगला क्वेश्चन।
हाल ही में किस देश ने पारंपरिक चिकित्सा और होम्योपैथी के क्षेत्र में सहयोग के लिए भारत के साथ समझौता किया? तो देखिए, भारत के साथ समझौता किया है जिम्बाब्वे ने। अगर हम इसके उद्देश्य की बात करें तो इसका उद्देश्य चिकित्सा क्षेत्र में जो पारंपरिक प्रणालियाँ उनको डेवलप करना, जो ट्रेडिशनल मेथड्स हैं उनको डेवलप करना इसका मुख्य उद्देश्य है एवं सहयोग को बढ़ावा देना है। अगर बात की जाए जिम्बाब्वे की तो यह जिम्बाब्वे की स्थिति है जैसा कि आप इसको देख सकते हैं। कैपिटल जो है वह है हरारे, करेंसी है यूएस डॉलर और जिम्बाब्वे में हाल ही में भारत के राजदूत नियुक्त हुए हैं जिनका नाम है विजय खांडूजा जी। अगर हम बात करें अन्य ऑप्शंस के बारे में तो जो बात की जाए नॉर्थ कोरिया की, तो हाल ही में हमने डब्ल्यू एच ओ के कहने पर नॉर्थ कोरिया को वन मिलियन डॉलर की चिकित्सा सहायता दी है। अगर हम बात करें इंडोनेशिया की, तो हाल ही में इंडोनेशिया एवं भारत के जो रक्षा मंत्रियों की मीटिंग थी उसका आयोजन किया गया नई दिल्ली में। बात की जाए श्रीलंका की, तो रिजर्व बैंक ने श्रीलंका के श्रीलंका के साथ जो 400 मिलियन डॉलर की करेंसी एक्सचेंज समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। इसी के साथ हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस देश ने ग्रेट प्रॉफिट 14 सैन्य अभ्यास के दौरान भूमिगत बैलिस्टिक मिसाइल्स को लॉन्च किया? तो इनको लॉन्च किया है ईरान ने। देखिए, ये जो युद्ध अभ्यास हुआ था इससे जुड़े हुए एक फैक्ट के बारे में अगर मैं बात करूं तो हाल ही में एक युद्ध अभ्यास यूएस और भारत की सेनाओं के बीच भी हुआ है जिसका नाम था पासेक्स। और पासेक्स में यूएसए का जो युद्धपोत था निमित्ज, उसने हिस्सा लिया था। तो ईरान का ये युद्ध अभ्यास हुआ है, इन्होंने क्या किया, इन्होंने पहले निमित्ज की एक डमी बनाई, फिर उसको तबाह किया। तो एक तरह से देखा जाए तो जो ईरान है वह चाइना की सहायता से अमेरिका को चुनौती देने की कोशिश कर रहा है। ठीक है, अगर बात की जाए जो अन्य ऑप्शन है उनके बारे में बात की रहे हम, तो हाल ही में जो मालदीव्स है, तो भारत ने मालदीव्स को भेजे हैं आउटडोर फिटनेस इक्विपमेंट, क्योंकि वर्तमान में कोरोना का काल चल रहा है, इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है। अगर हम बात करें पोलैंड के बारे में तो आंद्रेज डूडा जो है इनको पोलैंड के फिर से राष्ट्रपति बनाए गए। ठीक है, अब हम वापस आते हैं ईरान पर। तो हाल ही में ईरान ने एक जो चाबहार रेल प्रोजेक्ट चल रहा था, 628 किलोमीटर की रेल लाइन बिछनी थी चाबहार से, तो इसमें भारत ईरान ने भारत को ड्रॉप कर दिया है, जो भी काफ़ी चिंता वाला विषय है। इसको मैं डिटेल में एक्सप्लेन कर चुका हूँ, अगर आप हमारी डेली वीडियोस देख रहे हैं तो आप इसको समझ सकते हैं। हाल ही में ईरान ने अपना एक मिलिट्री सैटेलाइट भी लॉन्च किया जिसका नाम है नूर। बात की जाए हाल ही में ईरान की जो करेंसी थी उसको भी बदल कर क्या कर दिया गया, तोमान, ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। और इंडिया ने देखो जो टिड्डियाँ थीं जिन्होंने हमला किया था पाकिस्तान से, फिर वो भारत में आई, अब वो ईरान भी पहुंच गई हैं। तो भारत की जो एच I L company है उसने उन टिड्डियों से निपटने के लिए ईरान को पेस्टिसाइड्स भेजे हैं। अगर हम बात करें कैपिटल की तो इसकी जो कैपिटल है वह है तेहरान, प्रेसिडेंट है हसन रूहानी। तो याद रखिएगा। इसी के साथ हमारा अगला क्वेश्चन।
हाल ही में किस मंत्रालय को स्कॉच गोल्ड अवार्ड मिला है? तो इस मंत्रालय का नाम है ट्राइबल अफेयर्स मिनिस्ट्री। जो ट्राइबल अफेयर्स मिनिस्ट्री है, इसको सक्षम आईटी योजना के माध्यम से आदिवासियों के सशक्तिकरण परियोजना के लिए स्कॉच गोल्ड अवार्ड प्रदान किया गया। यह योजना डिजिटल इंडिया के सपनों को साकार करने के लिए एक ट्रांसपेरेंसी बनाने के लिए शुरू की गई है और यह अवार्ड सिक्स्थ स्कॉच 2020 प्रतियोगिता India respond to Covid through digital governance के नाम पर इसको आयोजित किया गया था, जिसके अंतर्गत यह अवार्ड दिया गया। जो हमारे ट्राइबल अफेयर्स के जो मिनिस्टर हैं वह हैं अर्जुन मुंडा। अगर हम बात करें हाल ही में इन्होंने एक गोल्ड प्रोग्राम की शुरुआत भी की है, तो इसको भी आप याद रखिएगा। अगर बात की जाए एचआरडी मिनिस्ट्री की, तो हाल ही में इसका नाम बदल के कर दिया गया शिक्षा मंत्रालय। जो हमारे एचआरडी मिनिस्टर हैं वह हैं रमेश पोखरियाल निशंक। अगर हम बात करें जो मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस है, इसके बारे में अगर बात की जाए तो मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस ने नॉलेज रिसोर्सेज सेंटर का उद्घाटन किया है। और बात की जाए हमारे केमिकल व फर्टिलाइज़र मिनिस्टर की, तो केमिकल व फर्टिलाइज़र मिनिस्ट्री ने हाल ही में ड्रग्स एवं चिकित्सा उपकरण पार्क की स्थापना के लिए एक परियोजना की शुरुआत की है और इसके जो मंत्री हैं वह हैं सदानंद गौड़ा जी। इसी के साथ हमारा अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस देश के लोगों को सबसे अधिक संख्या में ऑस्ट्रेलियाई नागरिकता प्रदान की गई है? तो यह देश है हमारा भारत। देखिए, इस साल जो जिन लोगों को ऑस्ट्रेलियाई नागरिकता प्रदान की गई उन लोगों में से 20% लोग हैं भारतीय, तो इस तरह से भारत हुआ पहले स्थान पर। उसके बाद दूसरे स्थान पर है यूनाइटेड किंगडम और तीसरे स्थान पर है चाइना, तो इसको आप याद रखिएगा। अब अगर ऑस्ट्रेलिया की बात हो रही थी तो हाल ही में भारत ने ऑस्ट्रेलिया को मालाबार युद्ध अभ्यास के लिए आमंत्रित किया है। वैसे ये मालाबार जो युद्ध अभ्यास है यह जापान, यूएसए और भारत के बीच में होता है, ठीक है। अगर हम बात करें हाल ही में जो भारत की किरण मजुमदार शॉ हैं उनको order of the Australian honour से सम्मानित किया गया है। और ऑस्ट्रेलिया की जो वुमेंस टीम है उसने आईसीसी वुमेंस चैंपियनशिप ट्रॉफी जीत लिया। और भारत की जो माउंटेनियन है, एक माउंटेनियर है पर्वतारोही, जिनका नाम है भावना दोहारिया, इन्होंने ऑस्ट्रेलिया की सबसे ऊंची चोटी जिसका नाम है कोजी उसको इसको पार कर लिया। अगर हम बात करें अन्य ऑप्शंस के बारे में तो जो साउथ सऊदी अरेबिया है, इसमें इसकी जो राजधानी है रियाद, यहाँ पर जो जी ट्वेंटी समिट का आयोजन किया गया, ठीक है, वर्चुअली आयोजित किया गया था ये। अब अगर हम बात करें इसराइल की, तो हाल ही में इसराइल ने एक सड़क का नाम रविंद्रनाथ टैगोर के नाम पर रखा है। बात की जाए साउथ अफ्रीका के बारे में, तो साउथ अफ्रीका जो है ये भारतीयों को ई वीज़ा फैसिलिटी इसने प्रदान की है, तो इसको आप याद रखिएगा। इसी के साथ हमारा अगला क्वेश्चन,
हाल ही में किस राज्यसभा सांसद का निधन हो गया है? तो हाल ही में अमर सिंह जी का निधन हो गया है और छः महीने से ये अस्पताल में भर्ती थे।
किडनी फेल हो जाने के कारण इनका निधन हो गया है। 2011 में इन्होंने राष्ट्रीय लोक मंच बनाया था, तो उसको आप याद रखिएगा। इसके अलावा अगर हम बात करें अन्य ऑप्शंस के बारे में, तो जो ली तेंग हुई हैं यह ताइवान के पूर्व राष्ट्रपति थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है। अगर हम बात करें अनिल मुरली जी की, तो जो अनिल मुरली हैं
ये मलयालम अभिनेता थे जिनका हाल ही में निधन हो गया। अगर हम बात करें सी एस सी एस शेषाद्री के बारे में, तो ये फेमस मैथमेटिशियन थे, इनका हाल ही में निधन हो गया है। बात की जाए सोनम सेरेंग लेप्चा के बारे में, तो पद्मश्री से सम्मानित सोनम सेरेंग लेप्चा यह एक फेमस संगीतकार थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है, तो उनको आप याद रखिएगा। इसी के साथ हमारी ये वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। कल फिर मिलेंगे दोस्तों, जय हिंद।